Good morning everyone. Myself Kailash Soni. I welcome to you on this digital platform of Success Point School, Barmer. My dear students, आज मैं इंग्लिश लैंग्वेज का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेने जा रहा हूं which you have read many times, जो कि आप बहुत बार पढ़ चुके हैं, बहुत बार उसको समझने की कोशिश की और काफ़ी हद तक समझे भी होंगे, लेकिन फिर वो माइंड से निकल जाता है, फिर उसको पढ़ने की ज़रूरत पड़ती है और प्रॉपरली नहीं समझने के कारण हमसे सेंटेंस मेकिंग में मिस्टेक्स होती है। जब भी हम लिखने के लिए बैठते हैं इंग्लिश में कुछ, तो प्रॉपर सेंटेंस हम बना नहीं पाते, वो सिर्फ इस टॉपिक को अच्छी तरीके से ना समझने के कारण। और इस टॉपिक की सबसे खास बात यह है कि हमने इसको प्राइमरी क्लासेस से पढ़ना शुरू किया है, लेकिन फिर भी हम इसमें अच्छी तरीके से अपनी कमांड नहीं बना पाए। और इस टॉपिक पर कमांड नहीं बनाने के कारण इसके, इससे जो रिलेटेड आगे वाले जो टॉपिक्स है वो भी हमें अच्छे तरीके से समझ में नहीं आए होंगे। सो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, आज मैं आपके सामने इंग्लिश लैंग्वेज का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है समझाने के लिए जा रहा हूं, जिसका नेम है टेंस। और आज के बाद जब भी अपने टेंस टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद कभी भी आपके माइंड से ये टेंस टॉपिक नहीं निकलेगा। और जब भी आप सेंटेंस बनाने बैठेंगे तब इजीली वे में सभी तरीके के वाक्य आप बना सकते हैं जो टेंस से बनते हैं। बिफोर I start, tense को शुरू करने से पहले, इससे भी पहले एक छोटा, <clears throat> छोटा सा एक टॉपिक जिसको पर्सन कहते हैं, पहले हम वो समझेंगे। और मैं आपको ये भी बता दूं कि ये सारी क्लासेस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये सिक्स टू ट्वेल्थ के लिए इंपॉर्टेंट है, ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ऐसा कह सकता हूं कि इंग्लिश का one of the most important topic है। So let we discuss about tense. Before I start, I will tell you what is the person.
Tense को समझने से पहले पर्सन समझना इसलिए जरूरी है क्योंकि पर्सन के बिना tense के जो बेसिक रूल्स है वो अच्छी तरीके से नहीं समझ पाएंगे। पर्सन जो हमने इस टॉपिक को भी हमने शायद पढ़ा होगा, सो इसको थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं कि पर्सन क्या होते हैं। tense का टॉपिक बहुत ही आसान है, मेरे साथ चलिएगा और one by one step by step इस टॉपिक को समझिएगा। At first we talk about person. सबसे पहले हम पर्सन की बात करते हैं। पर्सन क्या होता है? सो, यहां पर मैं नोट कर रहा हूं first person, second person and third person. There are three types of person. There are तीन तरीके के पर्सन होते हैं। कौन कौन से? जिसको हम first, second and third person के नाम से जानते हैं। First person, second person and third person. और ये कौन कौन से होते हैं? If I talk about first, first person, then I can say I and we, I and we. When I talk about second person is you and also you, and third person he, she, it and they. ये हमारे पर्सन्स है और बहुत ही छोटा सा और इंग्लिश का स्टार्टिंग सा बेसिक सा कॉन्सेप्ट है। जैसा कि मैंने आपको अपनी लास्ट वीडियो में कहा था कि Success Point School में आपको सबसे पहले ये सिखाया जाएगा कि इंग्लिश लैंग्वेज को पढ़ते कैसे हैं, उसको समझते कैसे हैं, उसको लिखते कैसे हैं, बोलते कैसे हैं, यानी रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग और लिसनिंग, इन फोर एस्पेक्ट पर वर्क किया जाएगा। उसके बाद स्टेप बाय स्टेप आपको ये लैंग्वेज सिखाई जाएगी। हमारा टारगेट ना केवल आपका सिलेबस कंप्लीट करवाना है, वरन उस सिलेबस के अंदर जितने भी ग्रामेटिकल, अ, टॉपिक्स है वो सारे के सारे, और जितना भी ग्रामर का फाउंडेशन कोर्स है वो सारा आपको एग्जाम्पल से रेगुलर क्लासेस में बहुत अच्छी तरीके से समझाया जाएगा और उसमें कुछ भी क्रैम नहीं करवाया जाएगा। सो टॉपिक बहुत इजीली माइंड में सेट हो जाएंगे।
है ना। चीजों को रटाया नहीं जाएगा, इजीली आपको समझाया जाएगा एग्जाम्पल से। क्योंकि जैसा पहले मैं कह चुका हूं कि इंग्लिश के अंदर रटने जैसा कुछ भी नहीं है, सब सिर्फ समझने जैसा है और हमने कभी शायद पूरी तरीके से समझने की कोशिश नहीं की। So my dear students, here we can see persons. There are three types of persons, first, second and third. First person I and we, second person मैंने यहां पर दोनों साइड you लिखा है, I will explain you later, and he, she, it और दे। ये अपने पर्सन्स होते हैं। अब थोड़ा बहुत मैं इसको एक्सप्लेन करता हूं कि ये क्या है और ये क्या रोल प्ले करते हैं tense के अंदर, मैंने इस टॉपिक को लिया क्यों है। अगर आपको याद होगा तो सबसे पहले मैं बात करता हूं कि क्या और क्यों। I have two words. जब हम इंग्लिश पढ़ते हैं तब आपके माइंड में दो शब्द होने चाहिए, what and why. हम क्या पढ़ रहे हैं और हम वो क्यों पढ़ रहे हैं। हम पढ़ क्या रहे हैं, तो हम पर्सन पढ़ रहे हैं। अभी हमने पर्सन के बारे में डिस्कस किया, लेकिन हम उसको क्यों पढ़ रहे हैं, तो हम उसको इसलिए पढ़ रहे हैं ताकि tense के जो रूल्स है वो अच्छी तरीके से हमारे माइंड में सेट हो जाए। इन दोनों के आंसर जब अपना टॉपिक कंप्लीट होगा tense का, तब आपको अच्छी तरीके से समझ में आएंगे। तो my dear students, मेरे पढ़ाने का यही कॉन्सेप्ट रहेगा कि एक्चुअल में हम क्या टॉपिक पढ़ रहे हैं और उसका, उसकी क्या इंपॉर्टेंस है इंग्लिश के अंदर और उसको हम क्यों पढ़ रहे हैं। सो पर्सन्स में बात करते हैं फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन की, जैसा कि मैंने आपको इस स्लाइड में दिखाया है। सबसे पहले बात करता हूं मैं आई और वी की, after that you and you, और उसके बाद मैंने नोट किया था ही, she, it and they. ये हमारे पर्सन्स थे, I, we, you, he, she and they. इसको मैं कहूंगा फर्स्ट, इसको कहूंगा सेकंड और इसको कहूंगा थर्ड। अब थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं कि है क्या, उसके बाद इसको नोट करते हैं। When I talk about I, जब मैं बात करता हूं आई यानी मेरी, तो मैं होऊंगा फर्स्ट पर्सन सिंगुलर। ध्यान से समझिएगा, फर्स्ट पर्सन सिंगुलर, पहला व्यक्ति एक वचन। मैं कौन हूं? अकेला हूं, मैं फर्स्ट हूं, पहला हूं मैं। तो मैं ऐसा कह सकता हूं कि आई को मैं कह सकता हूं फर्स्ट पर्सन सिंगुलर। इसको मैं कह सकता हूं फर्स्ट पर्सन singular. क्या मैं इसको ऐसा कह सकता हूं, फर्स्ट पर्सन सिंगुलर, पहला व्यक्ति एक वचन, यानी मैं, मैं जो है अगर कुछ कहूंगा तो I am not talking to wall, मैं दीवार से बात नहीं कर रहा, मैं जैसे कि किसी पर्टिकुलर पर्सन से बात कर रहा हूं, सामने कोई व्यक्ति मेरा फ्रेंड बैठा है मैं उससे बात कर रहा हूं, या किसी भी दूसरे व्यक्ति से मैं बात कर रहा हूं, तो जब दूसरे व्यक्ति की बारी आएगी, मैं पहला और मैं कुछ कहूंगा, सामने वाला क्या हो जाएगा, दूसरा। तो दूसरा कौन, दूसरा होगा सामने वाला you. Then I can say you is second person, second person singular. अब मैं सिर्फ अभी सिर्फ सिंगल की बात कर रहा हूं मैं, after that we will talk about plural. Second person singular, दूसरा व्यक्ति एक वचन। तो यहां तक समझ में आया, आई यानी मैं, फर्स्ट पर्सन पहला व्यक्ति, सामने वाला व्यक्ति क्या होगा, मैं पहला हूं तो वो दूसरा व्यक्ति सुनने वाला है ना, सेकंड पर्सन जो सुन रहा है मेरी बात। और जब हम दोनों यानी मैं किसी फ्रेंड की बात करूं या वो व्यक्ति जो मेरे सामने बैठा है सेकंड पर्सन, तो हम दोनों जब किसी और के बारे में बात करेंगे तो हम दोनों किस किस के बारे में बात कर सकते हैं, या तो हम किसके बारे में बात करेंगे, ही यानी कि किसी लड़के के बारे में बात करेंगे, है ना, या फिर शी किसी लड़की के बारे में बात करेंगे, है ना, और या फिर इट, इस इट को थोड़ा सा अच्छे तरीके से समझना कि इट क्या है। ये सीधा सा है, ये क्या हो जाएगा, ये थर्ड पर्सन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा थर्ड पर्सन, ये थर्ड पर्सन सिंगुलर हो जाएगा। अब इस इट को समझते हैं कि इट क्या है। अगर मैं इट की बात करूं, इस इट को अलग से मैंने इसलिए लिया है क्योंकि इस इट को समझना बहुत ही, अ, जो है, थोड़ा सा, अ, रहता है। इट की जब भी बात होगी तो हम बात करेंगे सिंगुलर काउंटेबल नाउन की। हम किसकी बात करेंगे, when we talk about it then we always talk about singular, क्योंकि ये थर्ड पर्सन सिंगुलर है, काउंटेबल नाउन। तो जब भी हम इट किए, देखो बहुत ही सिंपल सा नियम है इसका, है ना। देखो दो व्यक्ति किसके बारे में बात कर सकते हैं, अभी सिर्फ एक की बात कर रहा हूं मैं ना, एक वचन की, सिंगुलर की। तो दो व्यक्ति जब मिलेंगे तो किस एक के बारे में बात कर सकते हैं, या तो किसी एक लड़के के बारे में बात करेंगे, या किसी लड़की के बारे में बात कर सकते हैं, और या फिर it singular countable noun, यानी कि इसको अगर मैं हिंदी में एक्सप्लेन करूं तो एक वचन काउंटेबल, काउंट धन एबल, काउंटेबल, जो गिनने योग्य, एक वचन, गिनने योग्य संज्ञा, एक वचन गिनने योग्य संज्ञा। हाँ बिल्कुल सही सुना कि इस पूरे वर्ल्ड के अंदर, अब संज्ञा के बारे में जब बात आती है तो पहले तो संज्ञा को भी समझना पड़ेगा, बिना संज्ञा के समझे तो ये वाला कॉन्सेप्ट भी समझ में नहीं आएगा, है ना। तो मैंने कहा ना कि हम जो कुछ भी पढ़ेंगे हम नॉलेज बेस्ड पढ़ेंगे, सिर्फ फास्टली किसी टॉपिक को कंप्लीट करना हमारा एम नहीं है। हमारा एम ये रहता है कि टॉपिक है क्या, वो क्या मैसेज कन्वे कर रहा है, कहना क्या चाहता है वो, उसका मीनिंग क्या है और उसकी इंपॉर्टेंस क्या है और फिर उसका रोल क्या है सेंटेंस में। इन सारी चीज़ों को जब अच्छी तरीके से हम समझ लेंगे तब हमारे लिए इंग्लिश को समझना बहुत आसान हो जाएगा और छोटे-छोटे टॉपिक्स अपने आप माइंड में आपके सेट हो जाएँगे। तो let we discuss about noun. What is the noun? If I talk about noun, अगर मैं नाउन की बात करूँ तो who things in this world. देखो अभी तक आपने क्या पढ़ा था नाउन के बारे में? अभी तक आपने पढ़ा था कि सर पर्सन, प्लेस, थिंग, है ना, ये सारी क्या है, नाउन है। If definition अगर मैं आपको पूछूँ नाउन की, की परिभाषा क्या है, तो सबसे पहले आपको noun is the name of person, place और थिंग। तो क्या कभी आपने गौर किया, क्या पर्सन, प्लेस, थिंग, क्या मैं इसको इस तरीके से डिस्क्राइब कर सकता हूं? Whole things in this world which we can see by our eyesight. वो सारी चीजें, वो सारी वस्तुएँ जो इस संसार के अंदर विद्यमान है, जिसको हम अपनी आँखों से देख सकते हैं, है ना। तो हमारी आँखों से देखी जाने वाली हर वो चीज जो सिंगुलर है, है ना, हर वो चीज जो एक वचन है, बहुवचन में भी हो सकती है, है ना, तो वो सारी क्या है, नाउन है। अभी एक की बात हो रही है इसलिए मैं एक बता रहा हूँ। नाउन का मीनिंग क्या हो गया कि हम अपनी आँखों से जो कुछ भी देखते हैं वो सभी नाउन है। उसमें पर्सन भी आ गया, उसमें प्लेस भी आ गया और उसमें थिंग भी आ गई। तो था नहीं, था या नहीं, बहुत ईजी है। नाउन क्या होता है, जिसको हम देख सकते हैं, देख सकते हैं, यहाँ तक तो बात हो जाती है कंप्लीट, लेकिन उसमें एक और वर्ड ऐड हो जाता है, वो भी थोड़ा मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ इस नाउन के बारे में। वैसे तो मैं ये पूरा का पूरा टॉपिक लेने वाला हूँ, वैसे मैं ये पूरा टॉपिक लूँगा पार्ट ऑफ स्पीच का, तब एक एक पार्ट के बारे में noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction और interjection. In eight parts there are eight types of part of speech, we will discuss on later. हम उसको बाद में पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ नाउन की बात आ गई है तो उसको थोड़ा बहुत डिस्कस कर लेते हैं। देखो नाउन एक तो वो सारी चीजें है ना, वो सारी थिंग्स जिसको हम देख सकते हैं, है ना, और दूसरा एक वर्ड आता है जिसको मैं कहता हूँ एब्स्ट्रैक्ट।
चीजों को बहुत धीरे धीरे और आसानी से समझेंगे हम, कोई जल्दबाजी नहीं है, समय लगेगा उसकी चिंता ना करिएगा। कभी थोड़ा बहुत वीडियो लेंदी भी बन जाए उसकी चिंता, लेकिन जो भी समझाया जा रहा है पॉइंट टू पॉइंट समझाया जाएगा, उसको एक्सप्लेन किया जाएगा, ताकि क्योंकि ये एक्सप्लेन जब तक नहीं होगी ना चीजें तब तक इंग्लिश कठिन लगेगी आपको। और ये छोटी छोटी चीजें जैसे समझ में आने लग जाएगी आपको लगेगा कि बहुत आसान है फिर तो, है ना। तो मैं बात करता हूं एब्स्ट्रैक्ट की, जिसको मैं बोलता हूं भाववाचक, जिसको मैं बोलता हूं भाव से संबंधित। अब ये भाव से संबंधित क्या, अब एक तो वो सारी चीजें हो गई नाउन में जिसको हम देख सकते हैं, और भाव मीनिंग क्या। अब देखो, I have बोतल, मेरे पास एक बोतल है, है ना। इस बोतल का, अब इस बोतल के अंदर इफ आई से, अगर मैं आपसे कहूं कि कोल्ड वाटर है, ठंडा पानी है, है ना, तो मैंने आपको कह दिया, बोतल की अगर बात करूं तो बोतल नाउन है, आपको दिख रही है, तब आपने कह दिया सर ये नाउन है, मैंने कहा ये नाउन है, तो आपने भी कहा हाँ सर दिख रही है ये नाउन है, क्योंकि जो चीज हम देख सकते हैं वो सारी क्या है, नाउन है, और थिंग में भी ये आ जाएगी। लेकिन अगर मैं आपको कहूं कि इसके अंदर का जो पानी है वो ठंडा है, how to explain it, मैं ऐसे कैसे, कैसे एक्सप्लेन करूंगा, है ना, इसको एक्सप्लेन कैसे किया जाएगा जब तक कि आप इस बोतल के पानी को ऐसे छू कर नहीं देखते, है ना, छू कर नहीं देखते तब तक आपको पता नहीं चलेगा कि ये ठंडा है या गर्म है। तो कुछ बात समझ में आ रही है? हमारी सेंसेस, हमारी इंद्रियां जो भी महसूस करती है वो सारे शब्द भी क्या है, नाउन है। उसको अपन एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहते हैं, भाववाचक में लेते हैं। दूसरा एक और एग्जांपल समझते हैं। तो यहां पर क्या हो जाएगा, कोल्ड एंड हॉट, वो क्या हो जाएगा, एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो जाएगी। हमारी इंद्रियां जो फील करती है, सेंसेस फील करती है, वो सारे वर्ड्स। दूसरा एक्सप्लेन अगर आप समझना चाहो अच्छे तरीके से, जैसे हम सभी की अलग-अलग फेवरेट डिशेज होती है, है ना। स्वीट का एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे गुलाब जामुन, है ना। जैसे गुलाब जामुन को मैंने खाया और मैंने कहा कि बहुत ही मीठा है। अब आगे वाले को मैं कैसे एक्सप्लेन करूंगा कि बहुत ही मीठा है जब तक कि वो खुद उसको टेस्ट नहीं कर लेता। अब बात आ रही समझ में, है ना। तो अब वो स्वीट है या सॉर है कैसे पता चलेगा गुलाब जामुन के बारे में, जब तक वो खाएगा नहीं, यानी कि उसकी इंद्रियां महसूस नहीं करेगी तब तक। बात आई समझ में? तो टच, स्मेल, टेस्ट, तो ये सारी जो भी, जो भी वर्ड्स आएंगे जिसको अपन सिर्फ फील कर सकते हैं, विच वी कैन फील, है ना, सिर्फ महसूस कर सकते हैं, उसको एक्सप्लेन नहीं कर सकते। कितना मीठा है बताने के लिए हमें खुद को टेस्ट करना पड़ेगा और सामने वाले को बताने के लिए सामने वाले को टेस्ट करवाना पड़ेगा, तब पता चलेगा कितना मीठा है या खट्टा है। तो my dear students, मेरे कहने का मतलब है कि नाउन का सिर्फ इतना सा सिंपल सा कॉन्सेप्ट, डेफिनेशन आप मर्जी पड़े वैसे बना लो, है ना, ये खुद मेरी डेफिनेशन है, और भी आप बना सकते हो। डेफिनेशन फिक्स नहीं है कि आपने उसको क्रैम कर लिया, एक ही आप रटे आ रहे हो काफी टाइम से, है ना, ऐसा नहीं है, समझना है उसको। तो नाउन क्या हो जाएगा, नाउन वो सारी चीजें जो हम आंखों से देख सकते हैं, है ना, और दूसरा जो हमारी इंद्रियां महसूस करती है। तो क्या मैं इस नाउन को इस तरीके से लिख सकता हूं, क्या मैं इस नाउन को मैं सिर्फ इतना कह सकता हूं कि देखना और महसूस करना, सी एंड फील, ये नाउन है, है ना। तो I think अब नाउन की डेफिनेशन भी आपके माइंड में सेट हो गई होगी, या नाउन का कॉन्सेप्ट सेट हो गया होगा माइंड में एक्चुअल में नाउन क्या है। जो देखा वो सब नाउन है, और जो सारी चीजें हम महसूस कर सकते हैं हम बता नहीं सकते, है ना, पेन हम बता नहीं सकते, है ना, तो वो चीजें जो हम महसूस कर सकते हैं पर अपन एक्सप्लेन नहीं कर सकते, वो सारी नाउन है। अब चलते अपन समझ रहे थे इट के बारे में। इट है सिंगुलर काउंटेबल नाउन, एक वचन गिनने योग्य संज्ञा। तो एक वचन गिनने योग्य संज्ञा के अंदर क्या हट जाएगा? ये फीलिंग वाला कॉन्सेप्ट हट जाएगा इसके अंदर, है ना, ये फीलिंग वाला कॉन्सेप्ट नहीं आएगा। और जो भी देख सकते हैं अगर वो एक है, जैसे इस, जो है पेन की बात करूं मैं, स्टिक की बात करूं, जैसे इस बोतल की बात करूं मैं, है ना, जैसे इस रिमोट की बात करूं मैं, तो इस वर्ल्ड के अंदर जब हम किसी एक के बारे में बात करेंगे, अब यहां गौर करने लायक एक और बात है, इट को बहुत अच्छी, अच्छी तरीके से समझना है तो इट को पूरी तरीके से समझना होगा कि इट का कॉन्सेप्ट है क्या। तो it denote क्या करता है, क्या बताता है? इट ये भी कहता है कि मेरे अंदर दोनों चीजें हैं, I have two things. अब इट के पास क्या है? इट के पास दोनों चीजें हैं, लिविंग थिंग्स भी है, लिविंग और नॉन लिविंग भी है। अब लिविंग की बात करूं तो ले लो कुछ भी ले लो, पैरेट ले लो, अगर if I talk about तोता, है ना, लॉयन ले लो। नॉन लिविंग में कुछ भी एग्जाम्पल ले लो, बुक्स ले लो, है ना, पेन ले लो। तो शायद अब आपको, शायद कि आप तो कंफर्म ही आपको ये इट वाला कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि जब दो व्यक्ति आपस में बात करते हैं तो वो किस किस के बारे में बात कर सकते हैं। अभी सिर्फ एक वचन की बात है ना, सिंगुलर की बात कर रहे हैं अभी अपन, है ना। जैसे देखो अभी इसको हमने समझा, है ना, अभी मैं सिर्फ फर्स्ट पर्सन सिंगुलर को समझा हमने, मैं सेकंड पर्सन सिंगुलर सामने वाला जिससे मैं बात कर रहा हूं, और सिर्फ सिंगुलर की बात हो रही, थर्ड पर्सन सिंगुलर जिसमें ही, शी और इट आ गया। तो ही यानी जहां पर राम कह सकता हूं मैं, इस शी की जगह मैं सीता कह सकता हूं, कोई नेम हो सकता है। और इट की जगह आप समझ में आया क्या क्या हो सकता है? इट की जगह इस वर्ल्ड के अंदर जितनी भी एक वचन गिनने योग्य संज्ञा है उसके अंदर चाहे लिविंग हो चाहे नॉन लिविंग हो, अगर मैं पैरेट को रखना है, लॉयन को रखना है, एनिमल्स को रखना है, यहाँ आप ये भी ले सकते हो उससे मतलब एनिमल्स, है ना, यहाँ सारे के सारे ये क्या एनिमल्स भी इसके अंदर आ जाएंगे।
तो इट के अंदर वो सारी थिंग्स, नॉन लिविंग थिंग्स और लिविंग थिंग्स, है ना, वो सारी इस इट के अंदर आ जाएगी। वो होनी क्या चाहिए? एक। तो ये था अपना इट का सिंपल सा कॉन्सेप्ट, है ना, सिंगुलर काउंटेबल नाउन, एक वचन गिनने योग्य संज्ञा। चलो अब चलते हैं आगे वापस। अब आते हैं वापस अपन अपने पर्सन की ओर। तो कितनी अच्छी तरीके से ये चीज समझ में आई। मैं जब कुछ कहूँगा तो मैं पहने, कहने वाला जो फर्स्ट पर्सन, आप सुनने वाले second person, and if you talk about third, है ना, अगर हम किसी तीसरे की बात करें और सिर्फ सिंगुलर की बात करें तो ज्यादा से ज्यादा वो सिंगुलर कौन होगा, वो एक वचन कौन होगा, जरा सोच के देखें, या तो वो लड़का होगा या लड़की होगी, या इस पूरे वर्ल्ड में जो भी एक है और वो दिखता हो, है ना, और वो सारी नाउन हो जाए, क्योंकि नाउन क्या होता है, सभी दिखती है चीजें, तो वो इट आ गया। तो first person, second person and third person singular, I, you, he, she, it, इस तरीके से ये सिंगुलर चलेगा। ठीक है, अब देखते हैं इसका प्लूरल कॉन्सेप्ट। अब प्लूरल कॉन्सेप्ट में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये एक्सप्लेन करता हूँ कि यहाँ पर ट्वाइस टाइम, दो बार यहाँ पर टू क्यू मेंशन है कि सर यहाँ यू आपने सेकंड पर्सन सिंगुलर भी लिखा है। अब देखो जब यहाँ प्लूरल की बात आएगी ना, तब ये we plural हो जाएगा, यहाँ पर you plural हो जाएगा और दे प्लूरल हो जाएगा। ये अपन नेक्स्ट, अ, स्लाइड में समझेंगे। पहले समझते हैं ये यू क्या है। देखो अब इस यू को थोड़ा समझते हैं। अब यू मैंने लिखा था, थर्ड पर्सन सिंगुलर भी लिखा था, और यू को मैंने क्या लिखा था, थर्ड पर्सन प्लूरल भी लिखा था। इसको मैं सिंगुलर भी काउंट करता हूं, ये फिर से यहां लिख देता हूं ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। ये थर्ड पर्सन सिंगुलर, अब मैंने यहां दोनों लिख दिया है ना। अब लिख तो मैंने दोनों दिया, इसको मैंने सिंगुलर में भी डाल दिया और प्लूरल। के sir how is it possible कि सर सिंगुलर भी यू है और प्लूरल भी यू है? तो मैं आपको बता दूँ, जिस तरीके से अलग-अलग सब्जेक्ट के अंदर कुछ एक्सेप्शन होते हैं, कुछ अपवाद होते हैं, उसी तरीके से इंग्लिश लैंग्वेज में भी कहीं-कहीं क्या होते हैं, एक्सेप्शन है, कहीं-कहीं अपवाद है। एग्जाम्पल से समझेंगे तो यू अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। अब देखते हैं कैसे। देखो क्लास, पूरी क्लास मेरे सामने बैठी है, है ना, आप सभी स्टूडेंट्स जैसे मैं क्लास, रेगुलर क्लास में जैसे मेरे सामने बैठेंगे, तो अगर मैं फर्स्ट बेंच पे बैठे हुए किसी पर्टिकुलर बॉय या गर्ल के बारे में अगर मैं कुछ कहूँगा, है ना, for example you are a good boy, तुम एक अच्छे लड़के हो। अगर मैं किसी पर्टिकुलर जो है किसी लड़के के बारे में बात कर रहा हूँ क्लास के अंदर जो फर्स्ट बेंच में, फर्स्ट लाइन में, फर्स्ट नंबर पे बैठा है, है ना, तब तो मैं कैसे कहूँगा उसको, you are a good boy. और अगर मैं होल क्लास की बात करूँ, अगर मैं पूरी क्लास की बात करूँ, you are good boys and girls. कुछ चीज समझ में आई? एक को कहना था तब भी मैंने यू के साथ क्या ली, हेल्पिंग वर्ब are ली, और मुझे सभी बॉयज और गर्ल्स के बारे में अगर कहना था तब भी मैंने यू के साथ हेल्पिंग वर्ब क्या ली, मैंने आर ली। कहने का मतलब हुआ when we make, when we see the subject is you, then we always use helping verb as plural. Plural की तरह जो भी काम करेगी सहायक क्रिया उसी को हम यू के साथ लेंगे, अदर हेल्पिंग वर्ब को काम में नहीं लेंगे। यू के साथ कभी इज नहीं आएगा, यू के साथ कभी वॉज नहीं आएगा, यू के साथ कभी हैज नहीं आएगा, है ना। तो कहने का मेरा सेंस ये है कि जब भी मैं यू की बात करूँगा सिंगुलर भी काउंट कर सकते हैं, प्लूरल से भी वाक्य बना सकते हैं, लेकिन इसमें चेंज क्या होगा, इसमें सिर्फ ये ध्यान रखना है चाहे सिंगुलर के अकॉर्डिंग हम यू को काम में लें चाहे प्लूरल के अकॉर्डिंग। अगर मैं एक लड़के की बात करूँ तो सिंगल के बारे में बात कर रहा हूँ, तब भी यू के साथ जो हेल्पिंग वर्ब आएगी वो प्लूरल फॉर्म में आएगी, और अगर मैं बहुतों के बारे में बात कर रहा हूँ तब भी यू के साथ जो हेल्पिंग वर्ब आएगी वो क्या आएगी, वो प्लूरल की आएगी। तो यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्या कहता है इंग्लिश का कि we always use plural helping verb when we make sentences which starts from you. जो यू से शुरू होते हैं उन सारे सेंटेंसेस के अंदर, है ना, हम हेल्पिंग वर्ब जो काम में लेंगे वो प्लूरल हेल्पिंग वर्ब काम में लेंगे, भले ही यू को हम सिंगुलर काउंट करते हो। तो ये छोटा सा एक एक्सेप्शन है, ये अपवाद है। और ध्यान रखने लायक सिर्फ इतनी बात है कि जो उस यू के साथ हेल्पिंग वर्ब होगी जैसे ये है, तो वो हमेशा कैसी होगी, प्लूरल हेल्पिंग वर्ब यूज होगी। इसके साथ हम हमेशा प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का ही यूज लेंगे, है ना। इसको आप नोट कर सकते हो, प्लूरल हेल्पिंग वर्ब।
अब आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा यू वाला भी कॉन्सेप्ट, उसको सिंगुलर भी काउंट करते हैं और प्लूरल भी करते हैं। बस ध्यान ही रखना है कि जब भी हम यू से वाक्य बनाएँगे तब सहायक क्रिया जो यू के बाद लगेगी, जो भी सहायक क्रिया उस वाक्य में यू के साथ बनेगी वो हमेशा प्लूरल फॉर्म में आएगी, बहुवचन की सहायक क्रिया आएगी, एक वचन की सहायक क्रिया नहीं आएगी, भले ही वाक्य के अंदर हम एक वचन की बात कर रहे हो। ठीक है, चलते हैं अब आगे। अब देखो, सो यहां तक अपना हो गया था सिंगुलर कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया था, first person singular, second person singular और थर्ड पर्सन सिंगुलर में ही, शी और इट। इसी तरीके से प्लूरल ले लो। अगर इन तीनों को मैं, इन तीनों को मैं किससे डिवाइड कर दूं, अगर मैं इन तीनों को सेक्शन मान लूं, इसको मैं मान लेता हूं ए सेक्शन, इसको मैं मान लेता हूं बी सेक्शन, या तीनों ग्रुप ले लो, और इसको मान लेता हूं सी सेक्शन, या फिर तुम्हारे ग्रुप्स ले लो, इसको मैं ग्रुपिंग कर रहा हूं, मैं ग्रुप बना रहा हूं, है ना, मैं ग्रुपिंग कर रहा हूं। यहां पर मैंने ग्रुप बनाया, ए ग्रुप बनाया, बी ग्रुप बनाया और सी ग्रुप बनाया। ग्रुप इन द सेंस एक से ज्यादा, मैंने तीन ग्रुप बना दिए। अब आप सोच सकते हैं कि अगर आपके खुद के, अ, फ्रेंड सर्कल में अगर ग्रुप बने हो तो ए ग्रुप बी ग्रुप से जब बात करेगा तो ए ग्रुप को मैं क्या कहूंगा, वी, यानी हम सब। बात किससे करेंगे, तुम सबसे। तो यहां you plural form में, अभी मैंने समझाया कि यू को सिंगुलर भी काउंट करते हैं, प्लूरल भी काउंट करते हैं। सो यू क्या हो जाएगा, सेकंड पर्सन प्लूरल हो जाएगा, ये बी ग्रुप हो जाएगा। और ये दोनों ग्रुप, ग्रुप का इन द सेंस ये है कि एक से ज्यादा, है ना, तीन चार जने बैठ के ग्रुप बना दिया, तीन चार जने दूसरे आपस में एक दूसरे से बात कर रहे हैं, वो किसी तीसरे ग्रुप की बात करें तो तीसरा ग्रुप क्या हो जाएगा, दे हो जाएगा। तो ये हो जाएगा प्लूरल फॉर्म के अंदर। तो when we talk about first person plural, है ना, तो हो जाएगा we, second person plural you, third person plural they. अब मेरी बात ध्यान देना, वी का मतलब हम सब, यू का मतलब तुम सब, और इस दे का मतलब होता है वे सब। और ये दे भी उसी तरीके से काम करेगा जिस तरीके से इट काम करता था। इट काम करता था सिंगुलर के लिए, एक वचन के लिए, और दे किसके लिए काम करेगा, बहुवचन के लिए। इसमें चाहे लिविंग थिंग्स हो, चाहे वो जो है नॉन लिविंग थिंग्स हो, सारे के सारे जो है इसके अंदर आ जाएँगे। दे यानी कि वे सब, जब हम वे सब की बात करेंगे, और मोस्ट ऑफ इसके अंदर क्या बात करते हैं हम, लिविंग थिंग्स की बात करते हैं। सो माय डियर स्टूडेंट्स, यहां पर सिर्फ लिविंग थिंग के अकॉर्डिंग काम आएगा, सॉरी दे, है ना। तो इस तरीके से ये पर्सन्स थे, I, we, you, he, she, it और दे। तो ये पर्सन्स बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट था पर्सन का, है ना, जो आपको समझना जरूरी था। और इस पर्सन्स को समझते हुए ही हम आगे चलेंगे tense की ओर। एक बार फिर से इसका, अ, रिवीजन ले लेते हैं कि क्या था, है ना। इसको फर्स्ट टाइम इसको, अ, जो है वापस एक बार इसका हमने इसको स्टार्ट किया था यहां से। तो persons, persons there are three types of person, first, second and third, ठीक है। फर्स्ट में आई एंड we, second में you, third में ही, she, it and they. अब देखो इस आई वी को भी हमने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर दिया, यू को भी मैंने इसका एग्जांपल था वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, और ही she it singular में था, दे प्लूरल में था, है ना। ये आई सिंगुलर में था, we plural में था, ये आप इसको एस ले लो, ये पी ले लो, यहाँ पे भी एस, यहाँ पे पी, और यहाँ पे भी एस, और यहाँ पे ये पी, ठीक है। उसके बाद आई, you, he, she, it आपने अच्छे तरीके से समझ लिया। मैं कुछ कहूंगा, सामने वाले से बात करूंगा, हम दोनों किसी तीसरे के बारे में बात करेंगे। तीसरा अगर एक वचन है तो ही she it में चला जाएगा, बहुवचन है प्लूरल है तो वो किसमें चला जाएगा, दे में चल, चला जाएगा। और दे में लिविंग थिंग की बात होगी, फिर से रिपीट कर रहा हूं, है ना, नॉन लिविंग की नहीं, लिविंग थिंग की बात होगी, ठीक है। तो my dear students, ये अपना था पर्सन वाला कॉन्सेप्ट। ये tense के लिए समझना बहुत ही जरूरी था। अब आप कहेंगे सर इस पर्सन का रोल क्या है, हमने क्या देखा, पर्सन होते क्या है और इसको पढ़ते क्यों है। मैंने कहा tense के लिए इसकी इंपॉर्टेंस है, है ना। अब जब हम tense के रूल्स समझेंगे ना, तब आप कहेंगे कि सर बिल्कुल सही कहा था आपने, tense से पहले पर्सन समझना बहुत ही जरूरी था और उसका भी कॉन्सेप्ट समझना जरूरी था कि होता क्या है, है ना। पर्सन माने व्यक्ति, पहला व्यक्ति, दूसरा व्यक्ति और तीसरा व्यक्ति, है ना। जैसे एक और एग्जांपल लेता हूं, जैसे मैं किसी मंकी की बात करता हूं, बंदर की, तो क्या आप बंदर हैं, क्या मैं बंदर हूं, है ना। हम किसी तीसरे के बारे में बात कर रहे हैं जो कि बंदर है, तो वो किसमें चला जाएगा, वो थर्ड पर्सन सिंगुलर में चला जाएगा। और वो किसमें जाएगा, क्या ही में जाएगा, क्या शी में जाएगा, और क्या इट में जाएगा, वो जाएगा इट में, क्योंकि मैंने आपको कहा था कि इट के अंदर कौन कौन सी थिंग्स आएगी। हम एनिमल्स की जब बात करेंगे वो भी किसमें काउंट होंगे, वो भी इट के अंदर काउंट होंगे। सो my dear students, ये था अपना पर्सन वाला कॉन्सेप्ट, बहुत ही प्यारा सा। और इसको रेगुलर क्लासेस में एग्जाम्पल लेकर पर्सनल प्रोनाउंस का एक और चार्ट लेकर इसको बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करूंगा। ये पर्सनल प्रोनाउंस का ही एक पार्ट है, है ना। तो जब नाउन प्रोनाउन जब अपने पार्ट ऑफ स्पीच चलेंगे तब इसको और जो है ब्रॉड तरीके से मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि ये छोटी-छोटी चीजें हैं क्या। और parts of speech even tense से भी पहले पार्ट्स ऑफ स्पीच समझे जाते हैं। तो थोड़ा बहुत हम जो है इसके बारे में डिस्कस करने के बाद में आगे tense की ओर बढ़ेंगे। हम कुछ एक डिस्कस करेंगे पॉइंट पार्ट्स ऑफ स्पीच के, फिर हम tense शुरू करेंगे, ताकि जब tense शुरू करें तो आपकी नींव, आपका जो बेस है, है ना, वो आपका स्टार्टिंग से क्या हो, स्ट्रांग हो, ठीक है। तो ये मेरा था पर्सन्स। और नेक्स्ट वीडियो के अंदर थोड़ा बहुत पार्ट ऑफ स्पीच के बारे में डिस्कशन पूरा नहीं करवाऊंगा यहाँ पर, पूरा तो अपनी रेगुलर क्लासेस जब होगी तब मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, क्योंकि पार्ट ऑफ स्पीच बहुत ही प्यारा और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, है ना। क्योंकि जब हम सेंटेंस देखते हैं, अगर सिर्फ एक चीज की बात करूं मैं, एक एग्जांपल लेते हैं अपन यहां पर, जैसे He is, जैसे आई गो टू स्कूल, मैं विद्यालय जाता हूं। ये बहुत ही सिंपल सा मैंने इसका एग्जांपल लिया है, है ना। आप कहोगे सर पार्ट ऑफ स्पीच का रोल क्या होता है? हम सेंटेंस तो बना देंगे, टेंस पढ़ लेंगे, हमने खूब पढ़े हैं टेंस, वाक्य बना देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब आप वाक्य बनाने के लिए बैठोगे तब आपके सामने एक और प्रॉब्लम आएगी। वो प्रॉब्लम क्या आएगी? देखो ये वाक्य किस टेंस का है? ये वाक्य है प्रेजेंट सिंपल tense का, है ना। सब्जेक्ट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म then object. मैं स्कूल जाता हूं, ये वाक्य किसका है? प्रेजेंट सिंपल tense का है, ठीक है। आपने यहां तक सीख लिया कि प्रेजेंट सिंपल का है, लेकिन जब मैं बात करूं आई की, जब मैं बात करूं आई की, तो आई तो आप क्या कह दोगे सर ये सब्जेक्ट है, है ना। आप कह दोगे ये सब्जेक्ट है। और जब मैं बात करूं गो की, तब आप कह दोगे सर ये गो क्या है, ये वर्ब है, है ना। तो यहां मैं नोट कर रहा हूं इसको, आई को मैं यहां सब्जेक्ट लिख रहा हूं, यहां इस गो को मैं लिख रहा हूं मेन वर्ब। अच्छा, अब ये अपने दो बाकी रह जाते हैं, टू स्कूल। अब ये टू स्कूल क्या, टू क्या, सबसे पहले तो आप ये बताएं। तो मुझे पता है आपने कुछ बहुत प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशंस भी पढ़ रखे होंगे, तब आप सीधा कह दोगे सर टू प्रीपोजिशन है। लेकिन प्रीपोजिशन भी होता क्या है, सेंटेंस के अंदर उसका रोल क्या होता है, वो क्यों आता है? बात आ रही समझ में? ये टू आया है तो ऐसे ही नहीं टपक गया है, किसी ना किसी रीजन से है। There are no orphan words in English grammar and reader. कहीं पे भी ग्रामर और रीडर में कोई अनाथ शब्द नहीं है कि सेंटेंस दे दिया, मर्जी पड़े सेंटेंस में अच्छा लगने के लिए अपने क्या कर दिया, उस, उस वर्ड को डाल दिया। ऐसा नहीं है मेरे प्यारे विद्यार्थियों। अंग्रेजी भाषा का यही तो सौंदर्य है। जब रीडर खोलते हैं हमारे सामने सेंटेंस होते हैं, तो क्या ये आसान नहीं रहेगा अगर सेंटेंस में जितने भी सारे शब्द हैं, अगर हमें पता हो कि वो शब्द क्या है और वो क्यों आया है, तो क्या इंग्लिश को समझना आसान नहीं हो जाएगा? फिर हमारे लिए पीछे क्या बचता है? बस कुछ एक स्ट्रक्चर्स टेंस के, वो भी आपको क्रैम नहीं करवाऊंगा मैं, वो भी कॉन्सेप्चुअल समझाऊंगा आपको मैं, है ना। तो देखो अगर इस आई को बात करूं तो सब्जेक्ट होगा, साथ ही साथ इस आई को मैं और क्या कह सकता हूं, मैं इसको कहूंगा प्रोनाउन, क्योंकि जो नाउन के प्लेस पे काम आते हैं वो प्रोनाउन, ठीक है। इसको मैं कहूंगा प्रोनाउन, साथ में कहूंगा। मुझे पता है कि आपको ये चीजें कुछ कुछ आती होंगी, आपने छोटी क्लासेस में पढ़ी है। और ये टू जो होगा वो प्रीपोजिशन होगा। और मुझे ये भी पता है कि आपने प्रीपोजिशंस भी पढ़ रखे हैं, ऐसी बात नहीं है कि आपको कुछ नहीं आता है, लेकिन हम, हम उसको पढ़ते क्यों हैं, उसका रोल क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है उसकी सेंटेंस के अंदर, है ना। तो वो मैं आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच में समझाऊंगा। और ये प्रीपोजिशन का क्या हो जाएगा, ये ऑब्जेक्ट भी हो जाएगा और साथ में क्या हो जाएगा, ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट होगा ये, और साथ में क्या होगा, इस स्कूल को मैं क्या नाउन कह सकता हूं, मैं इसको बिल्कुल नाउन कह सकता हूँ, क्योंकि जिसको हम देख सकते हैं, प्लेस की बात हो रही है यहाँ पर, है ना। तो हमने क्या किया, हमने एक एक वर्ड के बारे में हम फैमिलियर हो गए, एक एक शब्द को हम, हमने समझ लिया कि कौन सा शब्द क्यों आया। ये तो छोटा सा एग्जाम्पल लिया था मैंने, बड़े बड़े एग्जाम्पल्स बड़े बड़े सेंटेंस रीडर में हमारे सामने होते हैं। और कभी कभार हमारे सामने जो दिक्कत आती है, प्रॉब्लम आती है, वही आती है कि सर सेंटेंस पता नहीं कहाँ से शुरू हुआ और सेंटेंस पता नहीं कहाँ जाकर पूरा हो गया, बीच में इतने सारे कनेक्टिव लगा दिए, कनेक्टिव्स का मतलब क्या है? तो वो भी हम समझते हैं कंजक्शन के अंदर, वो भी पार्ट ऑफ स्पीच का एक पार्ट है। तो टेंस स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये समझाऊँगा कि सेंटेंस के अंदर कितने टाइप्स के वर्ड्स होते हैं और उन वर्ड्स को कैसे आइडेंटिफाई किया जाता है, उसको कैसे अंडरस्टैंड किया, समझा कैसे जाता है उस वर्ड को, है ना। वो सारा हम सीखेंगे पार्ट्स ऑफ स्पीच के अंदर। इंग्लिश बहुत ही प्यारी चीज़ है, है ना, बहुत ही सुंदर भाषा है ये। बस इसको step by step, point to point, इसको हर एक छोटे छोटे कॉन्सेप्ट पर गौर करते हुए इसको समझने और सीखने की जरूरत है। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, सक्सेस पॉइंट परिवार के अंदर आपको क्वालिटी बेस्ड एजुकेशन मिलेगी और मैं कह रहा हूं ना कि हर एक पॉइंट पर एक्सप्लेन किया जाएगा उसको कि ऐसा है तो क्यों है और हम क्या पढ़ रहे हैं। सिर्फ क्रैम कर कर और परसेंटेज बनवाना ही हमारा एम नहीं है, हमारा एम है नॉलेज बेस्ड एजुकेशन, है ना, ताकि आप ना सिर्फ इन हायर क्लासेस के अंदर, अगर इस वीडियो की बात करूं तो ये सभी बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो है ये सिक्स टू ट्वेल्थ, और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के अकॉर्डिंग भी ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आपको अपने इस Success Point School के अंदर विद एग्जाम्पल्स करवाए जाएंगे। जो भी टॉपिक ग्रामर के हैं, जितने भी हम आप, मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करूंगा वर्ड टू वर्ड, उन सभी की आपको प्रैक्टिस भी करवाई जाएगी और प्रैक्टिस भी उस लेवल की होगी कि जो लेवल आप कंपटीशन एग्जाम्स में देखोगे। वहां जाकर फिर आपको मन में डर नहीं रहेगा कि सर ये जो है पर्सन के बारे में पूछा है या टेंस के बारे में पूछा है तो सर ये क्वेश्चन कहाँ से आया है, है ना, ऐसा माइंड में आपके नहीं रहेगा। तो इससे क्या होगा, जो आपके इंग्लिश लैंग्वेज को लेकर जो मन में जो फियर है वो आपका हमेशा के लिए निकल जाएगा और एक पॉजिटिव थॉट के साथ आप इंग्लिश लैंग्वेज को पढ़ना यहाँ से शुरू कर देंगे। बहुत ही नहीं, मैं कहूँगा जितना आपने कठिन समझा है उतनी कठिन नहीं है, बहुत आसान है। बस इसको कंडीशन ये है कि इसका हर एक छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट को एग्जाम्पल के साथ एक्सप्लेन करते हुए अगर समझा जाए तो बहुत ही आसान भाषा बन जाती है। तो आज हमने पर्सन्स के बारे में पढ़ा, एक बार आप फिर इस वीडियो को जो है अच्छी तरीके से देख लीजिएगा, है ना। और दूसरा, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर करें, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है, विद्या रूपी धन बांटने से बढ़ता है। ये सभी तक पहुंचाएं और हमारे इस सक्सेस पॉइंट परिवार का आकर हिस्सा बने और क्वालिटी बेस्ड एजुकेशन का बेनिफिट लें। क्योंकि सिर्फ स्कूलिंग का कॉन्सेप्ट परसेंटेज बनाना नहीं है, परसेंटेज तो यूं ही बन जाएंगे अगर आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गए छोटे छोटे सारे, how to make sentence properly, अगर ये आपको आ गया तो और है क्या। हायर क्लासेस में क्या होता है, ट्वेल्थ में कहीं पे भी कोई ग्रामर नहीं है, सिर्फ एट मार्क्स की ग्रामर, इसमें फोर टॉपिक है, क्लॉज, सिंथेसिस और प्रीपोजिशंस और फ्रेजल वर्ब्स, सिर्फ दो दो नंबर के, बाकी सारा राइटिंग सेक्शन है। और राइटिंग सेक्शन क्या डिमांड करता है? राइटिंग सेक्शन ये डिमांड करता है, if you want to get 95 plus marks in English subject, at first you must know about this concept, otherwise you can't make 95 plus. नहीं तो तुम नहीं बना सकते। बनाने के लिए आपको क्या चाहिए? राइटिंग सेक्शन पर कमांड, और उसके लिए क्या चाहिए? How to make proper sentences, किस तरीके से प्रॉपर वाक्य बनाए जाते हैं, लिखे कैसे जाते हैं, और उसकी शुरुआत यहीं से होती है मेरे प्रिय विद्यार्थियों, यहीं से होती है, इसी टेंस से होती है। और मैं आपको टेंस के अंदर 72 टाइप्स के सेंटेंस बनाने सिखाऊंगा इतनी आसान तरीके से कि आपको उसमें कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं होगी। इंग्लिश में मैं फिर से एक ही बात पर हर बार मैं एम्फेसिस करता हूं कि क्या रटोगे, कुछ है ही नहीं रटने जैसा, समझने जैसा है। बस इसको पेशेंसली क्या करना है, समझना है हमको। यहीं पर मैं आज अपनी क्लास अपनी कंप्लीट करता हूं मेरे प्रिय विद्यार्थियों, और नेक्स्ट क्लास के अंदर थोड़ा बहुत हम पार्ट ऑफ स्पीच के बारे में चर्चा करेंगे, और उसके बाद हम चलेंगे टेंस की ओर, और उसको बहुत ही एक नए और बेहतरीन तरीके से मैं आपको करवाऊंगा, इस तरीके से कि मेरा एक्सपीरियंस है कि आप कभी भी अपने लाइफ के अंदर टेंस को कभी नहीं भूलोगे, और हर एक तरीके का वाक्य जो टेंस रिलेटेड है आप आसानी से without any mistakes you can make it easily. Okay my dear students, thank you.